किंद्र सरकार द्वारा दिल्ली के लाल के लिए को लेकर डालमिया भारत गुरुप के साथ किये गए करार प्रास्टे जंतादल के राज्य सबसंतर से मनोज्जा का कहना है कि हमारे परधान मंत्री जी ने जो फैसला लिया है अगले 15 अगस्त को जो भाशर देगा वो लाल के इसे नहीं डालमिया फोट से देगा ये मेरे मुल्क की कहानी कह रही है इसे आप भी बाजार में बदल रहे हैं सारी रिवायते खतम की जारे हैं इस दौर में यदि अलिगर से ये आवाद नहीं उटेगी तो सरसेयत को भी ये बुरा लगेगा मंचा इस बस्ट है कि आप हर चीज को बेचने को तयारी कर रहे हैं अगर मेंटेंस के साथ साथ आप ये कर रहे हैं तो मुझे डर है कि एक साल के अंदर आप भारतिये संसत को ना बेच दे मनोज्जा अलिगर मुस्लिम इश्विदारले में चाथ जंग दुआरा आयो जित एक कारिकरब में भाग लेने आयते हैं डालमिया फोर्ट से देंगे पोरेट फोर्ट से नहीं देंगे तो ये मेरे मुलक की कहानी कहरा है कि इसको एक हिंसक बाजार में आप बदल रहे हैं सारी रवायते खत्म की जा रही हैं अगर इस दौर में यहां से अलिगर से अगर ये आवाज नहीं उखीगी तो मैं समझत अब हर कुछ बेचने को तयार है शिक्षा बेचने की कवायर कर चुक है स्वास्त को आप देख लीजी क्या हाल है आप पे पॉब्लिक हेल्ट सिस्टम को पूरी तरह तोड़ के रख दिया है और अगर ये मॉनुमेंट साथ आप ये कर रहे हैं मुझे आश्यर्य नहीं होग कि एक साल के अंदर कहीं भार के संसंद को भी बीचने की कोशिश्ट नहीं है पिरसीद इत्यासकार इर्फान हभीब ने का है कि भारत में एक एंसेंट मेंटेंस प्रोटेक्शन एक्ट 1904 में अंग्रेजों ने जमीन जमाने में आया था इसके बास संसंद ने इसको 1958 में सैन के इसमें सरकार की जिम्मेदारी की सब्सेट मेंटेंस को ठीक से रखा जाई यह कोई नुकसान होता है तो तो यह यह उसाइश किती लेकिन पहले तो टूरिस्ट इंडिस्टी के लिए हिनके पयम के साहर्टिया किया के साथ युग हुआ है और इंटे सरकार क trophies उसने इ हुर्ण को पता हィ नहीं चल रहा है कि वो किस तरह से मसाले को है कर हरा है जब हमारे जो एक्ट उनका हुड़र है हमें सूछना चाहिए कि हमारी दर्षयक्षत के साथ ऐसा हुगा थो हमारी विलासत के साथ बहुत ज्याक्ति होगी कि सरकार समस्ति है कि टूरी ज्यादा है और हमें पैसे ज्यादा मिले सरकार से कहूंगा वह ऐसा ना करें पिदी कि ऐसा है कि भारत में एक एंचेंट मॉनिमेंट्स पॉटेक्शन एक्ट अंग्लिजों के जमाने में 1904 में आये उसके बाद उसको पार्लेमेंट ने लेजिसले सब प्रोटेक्टेड मॉनिमेंट्स का ठीक से उसको रखा जाए और इसमें अगर कोई अफसान होता है तो उसको ठीक से पूरा किया जाए उसको रिस्टोरेशन कहते हैं कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन अब तक तो ये पूरी जिम्मेदारी अर्केलाजिकल सर्वे की थी लेकिन इनको अब पहले तो पूरिस्ट इंटरिस्ट के लिए बहुत इनके साथ जाती हैं और इनको खुश्णमा बदानी की कोशिश की तो लाल कले के साथ ही ये हुआ कि जब फॉद ने इनको जो हिस्सा वो अकिपाई किये हुए थे कले का उसको छोड़ा और अर्केलाज सब्सक्राजिकल सब्सक्राइब को दिया उस जमाने में जो पिछली इंडिया इंडिया गावर्मेंट थी उसने कहा कि इसको टूरिस्ट ट्राफिक के लिए बना जाया जो पुराने जो फवारे थे और पुराने जो बासी इमारत के इस से थे जो उनके ख्याल में लेकिन किसी को उसमें सदा नहीं मिली और वो फ्राइब रहे अब हुमायों के मखबरे को और दूसरी बिल्दिंज को इन्होंने आवाखा मानटेशन को दिया जिनकी पता ही नहीं चलता कि वो किस तरह से मसाज़े को रिकलेस कर रहे हैं वो सही भी है गलत भी है कोई उनकी क उसका उल वाइलेशन है और यह सोचना चाहिए कि अगर हमारी मिल्क मुल्क के जो बड़ी अंटिपोटीज हैं उनके से साथ यह काम किया जाएगा कि उनको प्राइवेट फर्म्स को दे दिया जाएगा जो अपना वहां प्रचार करें और उसके साथ जो चाहें करें जैसे ह प्राफन फांडेशन ने किया है उनके खिलाफ को भी शिकायत हुई लेकिन कोई नहीं सुनवाई हुई क्योंकि यह समझा जाता है कि उनकी वज़ए से टूरिस ज्यादा है तो यह तो अपने जो हमारी लगसी है जो हमारा बरसा है इसके साथ बहुत ज्यादती है सब्सक्राइब क्या सोचे इसके प्रीशे क्या मानते हैं मत यह मानता हम क्यों समझते हैं कि जिससे टूरिस ज्यादा आए और हमें फायदा हो पैसे भी मिलें वहीं होना चाहिए जिस तरह से जो मॉनुमेंट्स हैं इनको प्राइवेट लोगों को देना कहीं लगता है कहीं चिर्चार करेंगे लोग अपनी तरह से बनाएंगे उसको और हमारी सांस्क्राइब ग्राज़त है हमें जैसे हावा खान का हुआ है उन्होंने तो पूरा डेकोरेशन था ही नहीं उसको बना दिया कि यह मुगर्ड डेकोरेशन है हमें कोई उसकी क्या कोई सनग नहीं तो ऐसे ही हो करें अब आप उसके बाद लड़ते रहें जैसे हुआ ही उस्टूम में हो रहा है अब तो कि अनों ने कर दिया इन यह भी कर दिया गया अब यह भी यहीं भी आज ही होगा क्यों कि यहुख तो एक मनमुनात आपके पास ही साम है अच्थे आप क्या मनते हैं सरस्कों लिगा क्या ऐसी चीह होनी चाहिए जो स्सक्राणि नहीं तरफ अगे जिब्रवार की जिम्मेदा अब यह तो आप लोग तक हैंगे लेकिन सवाल तो यह है कि जो खानून कहता है और जो खाइदें हैं कंसर्वेशन और उसके और जैसे जैसा वर्स आपको मिला है वैसे ही रहना चाहिए तो प्राइवेट फर्म को आप देंगे तो जाहर है वो खर्च तो करेंगी नहीं वो तो कुछ फाइदा उठाएंगी बढ़ना उनका क्या फाइदा है तो वो यह उठाएंगे के बही आसा बनाओ के ज्यादा लोग देखने आए उसमें चमक दमक हो चाहे उस वक्त ही यह नहीं थी तो एतास एक तोर से तो पूरा खराम हो जाए तो एतास एक डश्टी से इस खराब हो जाएगी सारी जिए एक डान में सर पस लाश्ट बूलना है उसको डान में गरूप को देना भारत सरकार के द्वारा कहीं नहीं कहीं लगता है कि सांस्क्रित धरोबरों के साथ जो चिरचाड हो रही है वो तो पहले ही से चल लही है पहले आगाखा फंट के थरूप की जा रही थी अब इंडियन कैपिटलिस्ट के थरूप की जा रह पता नहीं क्या वज़ा है क्योंकि शद्व यह समझते हैं कि जो ना समझ टुरिस्ट हैं वो ज्यादा शौक से आएंगे और देखेंगे वो यह नहीं देख सकेंगे कि यह जैसे मायू स्टॉम के लिए अब कहा जाता है कि वो अकबर के जमाने में हाजी बेगम का बनवाया बलके अब अवहां फंट का बनवाया हुआ है ना वो कलर उसके रह गए ना वो पेंट रह गए ना वो उसके ब्रैकेट्स रह गए वो सब तोड़के फिक दिये गए एक मौडर्न 21 सथी की बिल्डिंग में तब्दिल कर देगी है कर दो रेटफोर्ड पर इससे पहले भी ए कि वो प्रोडियों से, अब पता नहीं दारिमें हो माली म эфф है कि बशिक cents प्रेंगे किया मुश olabilir इप के मुश्य है अब करमें पर धक्र जाने कि क्या मनशा है किया मैं प्रूरिंग स्के पीछ बीछा कितो अगर सिर्फ टूरिस्म पएसे जादा मैं बनाना है इंडिया के इतना बड़ा स्टाफ है अलावा मटेरियेट के और तो किसी चीज़ पहुंद की कॉस्पी नहीं आएगी उनके पास तो पूरा एक्सपर्टाइस बहुंच है क्या सलाह देना चाहेंगी गौर्वर्मेंट को उन्हें कौन सलाह दे सकता है बाश्यों के इस पसिम क कि किसी भी बिल्डिंग से नकरें आज यह मुझे तो डरिये के कल वो यह कहेंगे कि माजंता लोरा पभी कुछ करने जा रहे हैं फिलाल नहीं सुन रहे हैं कि वो इविन बनारस कर जो पूरा इतिहासिक करेक्टर था उसको बदले दे रहे हैं वो गलियां चोड़ी कर पता नहीं मुझे नहीं मालूं कितना है जितना टीवी पर आ रहा है जितनी पुरानी बिल्डिंग्स थी जिनसे उस शहर की पहचान थी हर शहर की पहचान होती है सब हरे जो आजकल कर 20th century के capitalist town तो नहीं बनाए जाते हैं तो जो उसकी अपनी एक पुरानी प्राचीन सभ्यत सब्सक्ता थी उसको आप क्यों खतम करना ही जाते हैं तो इसे देखने मेरे खान में कोई नहीं आगा अभी आपके यह ख्याले के बहुत लोग आएंगे और टूरिज्म बढ़ेगा मेरे खान में तो बिल्कुल नहीं बढ़ेगा हमारे जानने वाले तो जितने बाहर से हिस आप पूरे शेहर को अडिगी की उसको साफ की जेए वजा इसके कि आप पूरे शेहर को मॉडर्णाइज करते हैं अगर सोच होती कोई अकल होती तो ऐसे अरकते हैं नहीं करते हो का रहे हैं अभी आपके यह ख्याले के बहुत लोग आइंगे और टूरिज्म बढ़ेगा मे अरे जानने वाले तो जितने बहार से हिस्ट्राइन से जो भी आते थे वो यही देखने जाते थे कि पान की दुकाने कहा हैं और करती पतली गली आएं उनको साफ करवा दीजे उनकी सफाई ठीक से कीजे जो घाटों की हालात हो रही है गंदिगी की उसको साफ कीजे वजा इसके क्या आप पूरे शेहर को मॉडर्णाइज करते हैं जी कहीं नहीं लगता है कि गवर्मेंट के फाइनल से इंकम की सोच है इस तरफ से क्या पैसा मिलागा उसको प्रियाप्त स्टाफ है जो दरवर की देखबाल कर सकता है साथ के दरवर को लेकर एसाई ने अपना ही न हुआ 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 है